गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम kaksha paanchvi की हिंदी की पाठ्य पुस्तक Jhilmil का पाठ बारह हार नहीं होती कविता को पढ़ेंगे और साथ साथ उसकी सप्रसंग व्याख्या भी करेंगे। तो इस कविता के अंदर हम पूरे तीन पहरों में इसको बांटेंगे और उन तीनों पहरों को जिस तरह एग्ज़ाम में सरलार्थ आते हैं, उस हिसाब से ही करेंगे। देखो, कविता शुरू करते हैं हम। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना, गिरकर चढ़ना न अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो ये एक पहरा बन गया। अब हम इस पूरे पहरे का प्रसंग के साथ सरलार्थ कैसे किया जाता है वो देखते हैं। प्रसंग लिखेंगे हम। प्रसंग में क्या करें, क्या कहेंगे? यह पद्यांश हिंदी की पाठ्य पुस्तक Jhilmil भाग पांच की कविता हार नहीं होती से लिया गया है। इस कविता के कवि श्री सोहन लाल द्विवेदी, यहाँ दिया हुआ है नीचे है। इस कविता में क्या की कहा गया है कि इस चींटी के उदाहरण द्वारा जीत हासिल करने का संदेश दिया गया है। तो ये हमारा प्रसंग हो गया। अब हम सरलार्थ करते हैं। कवि कहता है, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कि कभी भी लहरों से डरकर हमारी नौका पार नहीं हो सकती। नौका मतलब नाव। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। जो मनुष्य किसी भी कार्य को करने के लिए कोशिश करता है उसकी कभी भी हार नहीं होती, वो उस कार्य को पूरा कर ही लेता है। जैसे नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, जो छोटी सी चींटी होती है वो दाना दाने को लेकर चलती है और वो दाना उससे कई गुना भारी होता है। चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। जब वो दीवारों पर चढ़ती है तो बार बार फिसल कर नीचे गिर आती है।
मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, लेकिन उसको, उसके मन में विश्वास है कि वो उस कार्य को कर लेगी, वो दीवार पर चढ़ जाएगी। वही उसका विश्वास उसकी रगों में साहस को भर देता है और वो गिरने के बाद फिर दोबारा प्रयास करती है। चढ़कर गिरना, गिरकर चढ़ना न अखरता है। बार बार जब वो गिरती है और गिरकर फिर दोबारा चढ़ती है, फिर दोबारा गिर जाती है, इस बात का उसको बुरा नहीं लगता, क्योंकि उसको पता है कि भाई वो बार बार प्रयास करेगी तो सफलता उसको जरूर मिलेगी। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, अंत में वह सफलता प्राप्त कर लेती है। वो दाना लेकर उस दीवार पर चढ़ जाती है और उसकी मेहनत जो है वो बेकार नहीं होती। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो ये जो उदाहरण दिया गया है, इस उदाहरण से भी हमें पता लग गया कि जो बार बार कोशिश करते हैं उनकी हार कभी नहीं होती, वो अपनी मंजिल को प्राप्त कर ही लेते हैं। तो ये हमारा एक सरलार्थ हो गया। अब दूसरा सरलार्थ करते हैं। देखिए, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते न सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दूना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो ये हमारा दूसरा पहरा आ गया। इस पहरे का प्रसंग हम उसी तरह से लिखेंगे इसमें कि यह पद्यांश हिंदी की pathya pustak Jhilmil भाग पाँच की कविता हार नहीं होती से लिया गया है। इस कविता के कवि जो हैं वो सोहनलाल द्विवेदी हैं और इस कविता में गोताखोर के उदाहरण द्वारा सफल होने का संदेश दिया गया है। तो इसके, इसमें जो प्रसंग है वो हम गोताखोर का उदाहरण जो दिया गया है उसके अनुसार ही लिखेंगे। अब सरलार्थ, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है। जो गोताखोर होता है पानी के अंदर चला जाता है, जो पानी के अंदर से सारी चीजें खोज कर बाहर निकाल के लेके आता है, उसको गोताखोर बोलते हैं। डुबकियां सिंधु में, सिंधु मतलब समुद्र, गोताखोर जो है वो समुद्र में डुबकी लगाता है, बहुत गहराई तक चला जाता है। जाकर खाली हाथ लौट कर आता है, कि वो गहराई में जाने के बाद भी खाली हाथ लौट कर आ जाता है।
मिलते न सहज ही मोती गहरे पानी में, कि जो गहरा पानी होता है समुद्र का, उसमें मोती है बड़ी आसानी से नहीं मिलते। सहज मतलब आसानी से, उसके लिए बार बार जाना पड़ता है। बढ़ता दूना उत्साह इसी हैरानी में, कि उसका जो उत्साह है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है जब वो उसको मोती नहीं मिलते, वो और ज़्यादा उत्साह से और ज़्यादा गहराई में डुबकी लगाता है। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, वो बार बार जब नीचे गहराई में जाता है तो हर बार वो खाली हाथ लौट कर नहीं आता, उसको मोती उसके प्रयासों से जरूर प्राप्त होता है। जब उसको मोती नहीं मिलता फिर वो दोबारा डुबकी लगाता है, लेकिन उसकी सफलता है जो वो उसके प्रयासों पर ही निर्भर करती है और वो हर बार उसकी मुट्ठी खाली नहीं होती, वो मोती लेकर जरूर आता है। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कि जो कोशिश करता है, बार बार प्रयास करता है गोताखोर की तरह, वो कभी भी हार नहीं प्राप्त करता, वो कभी ना कभी अपनी विजय को प्राप्त कर ही लेता है। तो ये हमारा दूसरा सरलार्थ हो गया। अब हम तीसरा सरलार्थ करते हैं। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो नींद चैन की त्यागो तुम, संघर्षों का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो ये हमारा तीसरा सरलार्थ है, जो तीसरा पहरा है, उसका पर जो हमारा प्रसंग है वो उसी तरह लिखेंगे जो हमने पीछे हमारे दो पहरों का लिखा था। इसमें अब हम सरलार्थ करेंगे, देखिए कैसे कर, करेंगे सरलार्थ। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। जो असफलता है, कवि कहता है कि असफलता मनुष्य के लिए एक सबसे बड़ी चुनौती है और इस चुनौती को उसे स्वीकार कर लेना चाहिए। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो, और उस कमी को सुधारने का प्रयास जो करना चाहिए। देखना चाहिए कि भी पिछला जो हमने कार्य किया है उसमें हमारी क्या कमी रह गई थी, और फिर हम उसको सुधार, उसे सुधार करके और दोबारा कार्य करना चाहिए। जब तक न सफल हो नींद चैन की त्यागो तुम। कवि कहते हैं कि जब तक तुम्हें सफलता ना मिले तब तक तुम आरामदायक नींद को त्याग दो और बार बार प्रयास करते रहो। संघर्षों का मैदान छोड़ मत भागो तुम। और जो संघर्ष करते हुए कभी भी हमें मैदान को छोड़कर नहीं जाना चाहिए, अर्थात रुकावटों और मुसीबतों से घबराकर लक्ष्य से पीछे मत हटो। कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती। जब तक हम कार्य अच्छी तरह से नहीं करते, मेहनत नहीं करते, तब तक मनुष्य की जय जयकार मतलब प्रशंसा नहीं होती।
कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। विजय उसी की होती है जो मेहनत करते हैं। इस प्रकार कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती, वो कभी ना कभी विजय को प्राप्त जरूर करता है। हो सकता है उसको विजय प्राप्त करने में समय लग जाए, लेकिन उसके प्रयास हैं जो वो हर बार असफल नहीं होते। कभी-कभी असफलता मिल सकती है, लेकिन बार-बार प्रयास करने से हमें सफलता जरूर मिलती है। तो ये कविता जो है वो हमें बहुत सारे अच्छी अच्छी शिक्षाएं देती है, हमें ये बताती है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, बार बार प्रयास करने चाहिए और वो हमारे जो प्रयास हैं वो कभी ना कभी सफलता को ज़रूर हमारे पास लेकर आते हैं और हमारी जो असफलता है वो वो भी हमें शिक्षा देती है और उसी के माध्यम से हम बार बार प्रयास करने के बाद सफल हो जाते हैं। तो बच्चों, ये कविता जो है उसको अच्छी तरह से हमें पढ़ना भी आना चाहिए। साथ में मैंने आपको इनका सरलार्थ बताया है, वो सरलार्थ हमें अच्छी तरह से सीखें, उसको समझें और उसको अच्छी तरह से अपनी कॉपी के ऊपर लिखें। और इस तरह से बच्चों फिर तो प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में जो बेल आइकॉन है उसको दबाना ना भूलें, क्योंकि अब हम अगली video में इस कविता का अभ्यास करवाएंगे और वो अभ्यास वाली वीडियो आपको अच्छी तरह से और पहले मिले, इसके लिए आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो ठीक है बच्चों, मिलते हैं फिर नई video के साथ जिसमें इस कविता का अभ्यास करवाया जाएगा। तो बाय बच्चों।